सभी का बहुत बहुत स्वागत है चुनाओ सामने आ चुके हैं पांच महीने महें चुनाओ में बचे हैं आम चुनाओ निधरत करेगा कि इस बार केंदी की सबसे उची कुरसी पर कौन बैठेगा बीजेपी हैट्रिक की बात कर रही है और बिपच या सूपड़ा साप की बात कर रहा है क्या होगा वो आने बाला समय बताएगा जनता जनार दिन फैसला करेगी पसके पहले तमाम तरह के सब्दों की सब्दावली देखने को मिल लई है तमाम तरह के सब्द चर्चाओं में बने हुए है खेर भारती लोकतन बिश्टु का सबसे बड़ा लोकतन दे पर यहां पर लोग संस्किती सब्दा संसकार भूल चुके है इसी तमाम तरह के अफसर हम देखते हैं कि इस तरह की सब्दावली उपयोग की जाती है कि उससे मान भी खराब होता है हमाई देश की पिटिस्था भी खराब होती है और कहीं न कहीं जो आम जनता है उसके हिर्दाएक को भी ठेश पौसती है पर यहां पर ऐसे कोई सब्दावली पयोग नहीं की गई है बलकि ऐसी सब्दा बली प्रियोक की गई है जो अमूनन हम जब कोई सामान लेते हैं तो उसमें पूछते है वारंटे और गारंटी जिहां तो आज के मुद्दा भी हमारा गारंटी जुड़ा हुआ है पर यहां पर कोई सामान नहीं ले रहे हैं बलकि यहां गारंटी है फिरा मंत्री नरिंदर मोदी की यहां पर वो जहां जहां सभा करने जा रहा है महां मोदी की गारंटी बता रहा है वो कह रहा है कि मोडी की गारंटी ऐसा होगा इससे पहले भी उन्होंने गारंटी दी थे और उन्होंने कहा था कि 24 में जब उनका तीसरा कारकाल सुरू होगा सरकार 30 वर आएगी तो हमारा देश बिस्ट की तीन बड़ी अर्थव्यस्थाओं में सामिल हो जाएगा यह सब्द का इस्तमाल भी हो रहा है लगातार और गारंटी दुरान यहां पर किसानों को सम्मा निरी बलाने की बार की गई है रायस्थान में जो सरकार है उसको सलाखों के पीछे भीजने की बार कही गई है यह भी कहा गया है कि जो गरीब है उनको यहां पर आद निर्वर बन कि बात की गई है कि यहां पर गरीवी को मुख्त भारत होगा गरीब नहीं रहेंगे और यह बात पड़ामति नरेन मोदी छतिजगण में राइस्थान में मड़पडेश में तिलंगाना में मिजुरम सब जगह कहें और खास्तोर से रायस्थान में बोग लगातर बोल ला है कि गारंटी हम ले रहे हैं वो तब मोधी की गारंटी होती है तो उसमें कोई संसे नहीं होना चाहिए यहां तक कि उनके बाद जो सभा करने जारे बड़े इस्टार पिचारक भी यहां पर मोधी गारंटी की बात खाल के कि नहीं बलकि यह गारंटी अदानी की है यह गारंटी अरग पतियों की है और उनके यहां पर मोधी की की, आदानी की गारंटी कुरार दे लिया 2 चुनाब है, इस समय के बयान तो आते रहेंगे पर इससे पहले भी ये बात देखने वाली है कि जब मेरी प्यश्टों जारी होता है तो तमाम तरह की बात कही जाती है इससे पहले भी हमें देखा जब मेरी प्यश्टों जारी हुआ था तो पंदर लाख देने की बात की गई थी हलांकि बाद में ये भी कहा गया पड़निता के दुवारा कि महद जुमला था यहाँ पर लोगों को आद्मिर्बा मनाए जाएगा कि वो पंदर लाग स्वयम कमाने योग हो जाए तीक है अच्छी बात है अब क्या जुमला था क्या हकिकत है ये लोग जानते होगे पर यहाँ पर जिस तरह से हम देख रहे था तो उस तरह से यहाँ पर एक ही बात सामने आती है कि यहाँ पर मोधी गारंटी अगर लगी हुई है तो गारंटी का परियाय क्या है यहाँ पर प्रहाँ मंतरी गारंटी दे रहा है और उससे पहले भी हम्हें देखा है कि प्रत्रागस्ट को लाल किले की प्राचीर से जब रॉनरत तुरंगा धज लह रहाए था, पिर है था तब रॉनरत कहा था कि यह पर मैं जब आउंगा अगली बार तो और कुछ बड़े- मैं फिर आउंगा उसे सपस्थ होता है कि पिरामंति नरेन मोदीम ने उसकी भी गारंटी ले ली थी कि अगले पंदरागस को भी हम यहां पर होंगे क्योंकि इसके बाद 26 जन्वरी को तो तरंगा लेनाने का मौका अपने दूसरे कारकाल मिलेगा पर पंदरागस को नंको तो लेनाने का मौका तभी मिलेगा ज़नता और उनको 30 राजा के रूप पयारी पिरामंदि की रूप में यानि अपने सबसे मुख्य सेब़क की रूप में स्विकार करेगी पर जैसे जैसे यहांपखनी की बात होरी तो रहाल गांडी भी यहां पर गारंटी को अडानी की अमानी के नाम से हमेशा ही कटास किये जाते रहे हैं और आहल गान्दी भी तमाम मोर्चों पर तमाम जगों पर यहां पर मोडी की गारंटी के जासे में ना आने की पार भी कह रहे है। तो पहला सवाल मेरा रहेगा बेविक स्यास्तों से गारंटी सब्सक्राइब कोई सामान लेते थे पर यहां पर बड़ी बात है इसको चर्चा कहेंगे को कि यहां पर मंत्री गारंटी दे रहा है और यहां पर भी रायस्थान में भी गारंटी ली जा रही है और रहुल गारंटी को लेटों अडाने अमाने और दिव पत्यों की गारंटी बता रहे हैं तो यह गारंटी वारंटी यह आप ही पता पाएंगे हैं कि उसे पहले भी तमाम तरह के गारंटी ली गई थी और इसका क्या परिपेच्छ है या आप बेतर समझाएंगे प्रवक्ता भाजपाप बेबक स्रीवास्तों देखे गवरों जी जब नरेज मोदी जी कोई बात कहते हैं तो उसका पुरा देश दुनिया गंभीरता से सुनती है देश दिनया के सबसे लोगपली नेता है भारत में उनकी लोग्त नेता भी चरंपे है और उनकी विश्वस्थ नाता भी नमबर एकी है अगे इस तिया है कि पूरे भारत में क्या दुनिया में उनसे विफ़ जादा लोगत बोडिय कोई नेता नहीं है लगाता तमाम सर्वे में मोधी जी नमबर एक रहे और ये वुकाम कोई एक दिन में या किसी के मेनेजमेंट से नहीं हासिर होता ये सालों साल जन्ता की वीट उपस्तिती दर्ज रखने से और उसके लिए काम करने से हासिर होता है मोधी जी जब देश के प्धान मंत्री बने जो गरीब बैंक में पैर रखते भी घबडाता था जन्दन खाते के माद्यम से उस गरीब का खाता पैंक के बाहर टेंट लगा के खोला गया जिक्से वाले का घरों में बरतन माज़ने वालों का सबका खोला गया और मनेजर सामने खोला इसके पहले साइद हो जाता तो मनेजर साम उसको जिड़क भगा भी देते हैं हमने उस हर गरीब के घर गए सिरेंडर देने का काम किया जिसकी वहन बेटियां माताएं यहुला फुपते वे आंसूबाती ही जिए इसी तरीके से हर गरीब को हमने पके छत देने का वादा किया था और उसा में आगे बड़ा रिकार्ड तंख्या में हमने पक्के छत दिये हैं अभी तक का रिकार्ड है हर घरीब की घर सोचाले हो बहन मेटियां बाहर ना जाए इज्जत घर देने का हमने काम किया हो भी रिकार्ड संख्या है हर घर जले होजरा पर हमने काम किया अच्छा कि पानी के लिए बहनों को दूर ना जाना पड़े अच्छी बात के आपने सबको सच पेजन उप्लग दो उस स्योजरा पर भी हमने काम किया अधिस अंदर जेश के आजादी की इतने वर्षों में जब केवल यहू धान गन्ना की एमस्पी में सामिल था हमने दलन त अधिने कदम बढ़ाया है आज मस्पी भी आमने बढ़ाई थाट फसलों की कोई किसां यह नहीं कि प्रदा है कि फला फसल कि आपने नहीं सब्सक्राइब अच्छा और जितनी वर्दी हमने की उतनी ब्रदी जितनी हमने नौ साले नौ साल में कर दी है गवरो जी उतनी वर् तो नहीं कह सकता साथ साल बोलेंगे आप कोगरिस के दस्कों कि याद जलाएंगे पतीसी साल पर उग्याच चलागा उतनी विद्धी पिछले तीस सालों में नहीं हुई इतनी हमने नौ साड़े नौ साल में की हमस्पी दिया देख लिए उठा करके दिकार जी और जो मोदी ज को लगता कि नेवादें पूरे होंगे और यह गारंटी कैसे पूरी होते होते दिख्टी दो सुना लिए मेरे सवाल भी रहेगा आपसे बिल्कुल सारे सवालों जवाब दूंगा जी बिल्कुल हम बोली जल्दी बोली समय का मैं यह गारंटी दिख्टी तीन सो सत्तर उठा के द्टमीन में फेकने पर अच्छा के गारंटी दिख्ती रामलला के भब45 από कर देने और तारीग नहीं बताएंगे राम लला माएंगे कहने वालों जबाब देने की चांप देने लोग आज जानते हैं मानते हैं और उनके मुझे सुनना चाहते हैं अगर कोई बादा पूरा नहीं होता है जैसे गारंटर होता है कि कोई लोन में गारंटर होता है कोई नहीं होती है तो पर कौन यहां पर चथी का बात करेगा क्योंकि soccer की बात भी नुब नहीं औतकी बात की चाहिए जोन लोगों मुदरया में लोन दिया गया रोजगार और नवकरी का अंतर आप भी समझ लीजिए दो करोर नोकरिया भारफ सरकार के पास भी नहीं है अच्छा चलिए चूरी रेलवे और एर फोर्स एस समय आप आगे रहे रहे दिए रहें नहीं रुक जाईगे तरी सेना साधी सेना और रेलवे मिला देने तब लोगों को मुद्रा यूना से जोड़ा और चालिस करूर लोगों को मुद्रा यूना से जोड़ा लोगों को आपने लापकारी हो गए तो चार तीया बारा हो गया याड़ी एक सो बीस कर लोगों को आपने सुखी कर दिया तो फिर लोगों को रहा है क्यों ने रहा है जिस समय देश में टोटल लागडाउन लगा अच्छा तारे काम धंदे रोके गए अच्छा आपको घर से काम करने के लिए का गया जो आनलाइन कर सकते तो उन्होंने घर से किया जो नहीं कर सकते तो उनके काम धंदे बंद हो गए कोई हमारे देश में भूखा ना सोए हमारे राज में उस तरह की खबरें हम देखने के आदी नहीं कि एक बार उठाईए हला परिवार भूख से मर गया हमने इसके लिए का यह उंधिम्रेदार ठराया था अपने सुर्वाति काल में हमने हर परिवार को इतना रासन दिया कि कोई भूखा न सोए हम रासनों को सराब कंपनियों के बेचरे के आदी नहीं है कवडियों के मोल हमारा रासन हमारे किसान अनदाता की मैनत हमारे लोगों के काम आएगी ह हम लोग कल्जान कारी राज के अधारा पर काम करने वाले लोग ठीक है ठीक है और मुझे उसका भी जवाब दूंगार दिया तो 120 क्रोड़ आप लापकारी मिल गया है अब बताएगे आपने कोई दुकान खोली लापडाम में दुकान पर नहीं जा सकते तुकान आपकी बं ठीक है नितिन भाई आपने सुना और आप लोग यहां पर रुजगारी का आरूप मत लगाईएगा वहाई ने ऐसी ब्याक्ख्या दिया है कि आपको कुछ नहीं कियाना है चालिस कर उन्होंने काता रुजगार देंगे चालिस गारंटी दिया है चालिस कर लोगों को यहां है यहां पर बेरुजगारी की गारंटी मर मागीए गारंटी चल लही है और रहल गांजी ने उसको अदान की गारंटी का है आपने भी सुना ओगा जबाब आप भी देजे जी विदर बाई बनते जा रहा है, 140 करूर लोगों को, मैंने मुद्रा लोन दे दिया, तीन लोगों को रोजगार से भी जोड़ दिया, और उत्तर पदेश के मुखमंत्री कह रहे हैं, मेरे पास बहुत सर्प्लस बनी है, और हमारी जो डायल एक सो हंड़े, डायल एक सो बारा की ललकीना मिचा है, उनको निकाले दे रहे हैं, उनको पईजाने दे पा रहे हैं, किसानों को डी एपी आप दे नहीं पा रहे हैं, जंता को आप सस्ती बिजली दे नहीं पा रहे हो, इतना सर्प्लस इनके पास है, अस्पतालों को आप बेड़ दे नहीं पा रहे हो, उनक्तर अजार से चक पर्तियों को आप नया दे नहीं पा रहे हो, जिनता को किस तरीके से आप गुब्रा कर रहे हो, इससे ज़्यादा आप सर्म की बात दें, मोधी की गारंटी तो आप कल हाइस्ट्रेक चला था एक बज़े बज़े, मैं पता ने आपके चैनल में कहना नहीं चाहिता हूँ, लेक इस देश दूब जाएगा अगर मोधी आगर रहे है, इसकी गारंटी तो है कि अपता कि इनों नों जितना डूब होया है, जो थोड़ा सा बालवाल बचें सरके, तो भी डूब जाएंगे, ये गारंटी मोधी की हो सकती है, क्योंकि आप डूबने क्लिए को देखे, जोरो जी आँकड़ों पे अगर आपके खेल खेलेंगे, तो ये असी करोड़ लोगों को ये रास्तन दे रहे है, मोधी जी कहते हैं, एक सो पचीस करोड़ परिवार और एक सो पचीस करोड़ परिवारों ने सबसेड़ी छोड़ दी, तो जब इस देश का प्रदान मंत्री जो है, बोड़ दे देते हैं, तो ये पता नहीं, गुरु गोविंद सिंग, कवीर दाज जी, अगुरु गोल अकनात, ये सब एक साथ बैट करके राजी में मीटिंग कर लेते हैं, तो ये तचसिला नालंदा कहां हो जाएगा, तो ये मोधी जी है, मोधी जी की गारंटी हम एक किस्ता सुनाना चाहते हैं, लेकिन वो थोड़ा इस बिसे से अलग है जाएगा, एक मेड़क ता उसने गारंटी ली थी, हम लोग कभी कभी इपने दोस्तों सुना देते हैं, तो आप उसकी गारंटी कौन लेगा, क्या कहोगा, ये आप जंता चानने लगी, मोधी जी हम कल तक देखेंगे एक बार में, और वकालत नमा लगाना पड़ेगा, तो हम लगा देंगे, कोई बहुत बड़ा बेसरा मकर होगा, तो माहना नहीं कम करना कर देगा, कि इतनी बेसर, लिग बार कैसे कर सकते हैं, वालती इस सापार्टी के लिए, मैंसे मैं आपको बतानू आपने कहें, तो फिर देश में परोजगार का बच्छा, एक सुपीस करोड़ लोगों में, अथारा साल के अवादी कितनी है, उसको निकाल देने, उसको अगर निकाल दिया जाए, तो इस देश में कितनी आवादी है, आप साल से उपर रेटार्मेंट वाली एज को निकाल साल से कम कि आबादी को निकाल दिये, इसके बाद इसके आवादी कितनी है, बिलकुल एई होगी, उसावादी में इन्सको नोन न कितने policymakers नोन को रोजगार देजी, आप समझ सकते हो, यहीइए अपने आप में हाशे सकते हो, मैरी मेरी इगर दरना चाला जली लगाता हूं, तो बागी गारंटी की आप कटाच कर रहे हैं उसको कटाच मत करिए जो तीन गारंटी पूरी हुई है जो अन्न गारंटी पूरी हुई है और यह भी कहा है कि अगले साल कारकाल शुरू होगा यह भी गारंटी लेकर सुरू जरू होगा और प्रामति स्वाहिं लालकरी पैसे बोल चुक है अगली बाद फिरम आएंगी पंड़कस्त को तो यह भी विश्वास है और यह भी कहा है कि भारत विश्व की तीन आज विवेक भाई ने जो शुरूआत की है हसी उस पर आ रहे थी कि हम इस सीरियस बातों पर चर्चा कर रहे थे और हमारे भाई चुकी लहाबाद इनुवस्टी से आते हैं तो मुझे हसी इस बात से आ रही थी कि हमारी इनुवस्टी में जुट बोला नी सिखाया गया था जो जूट की गारंटी को बिवेक भाई ने इतने सही अर्थों में स्थापित कर दिया है आज जब इनुटने बैंकों की बात की जन्धन योजना की बात की ये भूल गये कि जया अंद्यादेश आया था इतिन बाइस बात को इत्फाक रगते होंगे कि जब 2 अक्टूबर 1975 में अधाणिया इंद्रगाधी जी थी उन्हें अध्यादेश की बात लिकि उसमें ग्रामेर बैंकों की इस थापना ओन्स लाय गया था उससे देश में उन लोगों तक बैंकों को पहुंचाये गया था, डाग घरों को वहां तक पहुंचाये गया था, शाय कि दिवेग भाई कभी गाउ में या इस अधर नहीं होंगे, इसलिए इनको जन्मर खाता खोलने की जो योजना थी, मैं बता दू पहले, अरे गाउ का होना और गाउ में रहके होना, दुनrière में बहुत आफरे कभूर जी, जो लोग गाउ मालों का खून चुथते हैं उन्हें पता नहीं होता है, कि गाउमें रहना क्या होता है, घर होना डाव में रहना नहीं होता है, गाउं के लोगों की दर्द को समझना गाउमें होना होता है, यह शुरुपँ उस का तक उनमाद की बैमनस्त की और एक जोड़ लीजिये अपने देश को सर्मसार कराने की जो गारंटी है बिल्कुल गारंटी उनकी है उनकी बोलना हम भूल जाते है उस गारंटी में जिसकर विबेग भाई ने बाकी मुद्दों पर आएंगे तो बहुत लंबा बहस हो जाएगा ले चाहती हूं विबेग भाई ने जिस 370 की बात कर ली ट्रिपल तलास की बात कर ली जितने उनने बता दी गारंटी लिया था उसका देश के लोगों का फाइदा राममंदर की बात की उसे देश का कितना फाइदा हुआ मैं आ रही हूं यह बता देंगे तो बहुत अच्छा ह नाम पे अपनी राजनी चमकाने वाले लोग एक्च्वल में जब मरीपूर पे पुछ प्रस्न पूछना होता है और वहां पे इसकी बात होती है तो जवाब नहीं होता है तो लगता है इनको किसी ने कुछ सुमा दिया एक क्या वाजी लिए आ रही है दूसरी बात गौरों में जनता के लिए पुछ काम करने हैं का शक्षक्ष के लिए होता इस देश के चीजों को बेहतर करने के लिए हो तो अभी तो यह अभी तो जो कर रहे थे ज्च जोट फैला रहे थे यह लोगों कोभीहि उसरे रंग ए आपने बिश्वकप में देखा कि जिस तरह से ट्रेंड हो रहा है चीजे हो रही है हम नहीं जीते इसका तकलिफ आपको भी है और मुझे भी है लेकिन नहीं नहीं मैं एक बात में चीह दिखाना चाहरते हुआ आपको जरू ठान से देखेगा यह फोटो बारल की गई थी एक दिखाया गया था कि आश्ट्रियलेक कप्तान ने पैरों की निचे ट्रॉफी रखी हुई है फोटो एडिट करके उसके स्टूल को हटा करके वहां पे रख दिया गया ट्रॉफी और यह ट्रेंड किया गया कि जीत तो सकते लिकिन सम्मान नहीं कर सकते हैं इस देश की मानसि की जिस देश में समरस्ता का भाव था उसको खत्म करने का पुर जोर प्रयास किया है यह है जूट फैलाना हमारे निताओं की बारे में रोज जूट बोलना लेकिन इनके बारे में जन्ता में क्या ट्रेंड हो रहा है अगर करोडों में देखिए उसे किते ट्रेंडिंग दे जिस जंदा किये बात करते हैं और नितिंद्र भाई जू बाते कर रहे थे उसमें असी करोड़ जो पांच किलो अनाज मिल रहा है उन्हों को भी जोड लीजिए तो जो संख्या भीवेक भाई की अब गरभणा जाएगी जो स्क्वाइर कर रहे से में खतम हो जाएगा आप म सुदा जी ने बताया कि भाष्परशच वगता कहां से ठड़के आये हैं उनको बताद उल्हों कि जो जाता है वह शीख जाता है तो यह ढब तक Iskoole में पाद की जीख जाता है और अभी यह कप की भीवी बात हुई तो उसमें जब तो उनको बड़ा ट्रेंडिंग चल रहा है सोशल मीडिया पर पनौती पनौती कहा जा रहा है तो वही चीज है और मैं इसमें यही कहना चाहता हूं कि देखिए एक पल का अगले का तो भरोसा नहीं है किसी का कि अगले क्षण क्या हो जाएगा ठीक है लेकिन वहां पर साहब जाकर गारंटी की बात करते हैं तो यह कौन सी गारंटी है जो इनको इतनी गारंटी के साथ यह कह ले रहे हैं इस पर बड़ा शोध करने वाला इस पर दो चार लोगों को पिएच्डी करवाई है आप अच्छा और हां बिलकुल और यह जो पनौती वाला मामला चल रहा था तो इसको मेरे भी संग्यान में यह आया तो गौरो भाई मैंने उस पर दो लाइने लिखी हुई है अगर आप इजाज़त दे तो मैं कहूं इनको अब माने तो यह नहीं बोले कि दिरूर रहा है तो सुन लीजिए मैंने राजस्थान में जो चुनाओ चल रहा है तो मैंने इसके आगे की एक शेंदंडोर है उसके दूनिया में नाम बड़ा है इनका और बोले थे चाई वाले हैं लाकों का सूट जिनका ना तो मन चंगा इनका, ना तो मन चंगा इनका, ना गंगा में कठोती है, क्योंकि चुनोती पनोती से है और लास्ट इसका मिसला मैं गा देता हूँ, एक खुद की गारंटी देते पल का भरोसाना, कहते परिवार जन पर कोई भी आरोसाना जुमले से बचके रहना, जुमले से बचके रहना, घोशना हटोती से है, क्योंकि आगे की लाइनप मैं नहीं बोलूँगा, तो मैं बस यही कहना चाहता हूँ, यहीं बताना चाहरा था, कि गारंटी का आच प्राइब जी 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 गारंटी डेने के लाइक है तो तो त्लाग अटा धाया रामण ने नर्मार भी तरफ पूरा किया प्रते हैं ती तुर नियुगा गया अब एक चीज बताइए यह दस साल के अंदर में इनोंने 3 तलाग अटा लिया, 370 अटा दिया, यह तो मैंन रहों आटा दिया, इनोंने वह इन्हें वह रहा है, राम लंदिर नर्मार, फिर वे तो राम लंदिर नर्मार कोड के आदेश पर हो रहा है, इनकि दो अजार चौधा में आ गय थे, यह तो या 19 से लेके ये 23 तक देखिए जब तक कोड का निर्णे नहीं आएगा तब तक तो बनना नहीं था वो तो इन्होंने कहां से बनवा दी वो तो कोड के निर्णे प्रिज़ा है तो यह और यह राम मंदीर देखिए मैं फिर आपको बता दूँ राम मंदीर तो इन्हों ने तो यह जो मामला ही बहुत पुराना है इन्हों ने राम मंदिर के मुद्दे को भुना कर सत्ता में यह जरूर आई यह गारंटी तो इनकी है यह गारंटी है कि यह सत्ता में आए लेकिन आप इनकी कोई चलने वाजी नहीं है दूसरी एक बात मैं और बोल के अपनी बात खतम क है वहाँ पर इनकी कोई गारंटी क्यों नहीं काम कर रही है वह सारी गारंटी इनकी सिर्फ वहाँ के लिए होती चुकि जुमले बात संकार कहा जाता है तो जुमले वहाँ पर भी फेके जा रहे हैं इसलिए गारंटी गारंटी कुछ नहीं है और इसके अलावा यह कोई बा प्रतिकार आप आपके पार लेता हुआ है और यहां गारंटी पर मखौल बनाया जा रहा है वह तक सही और गारंटी सब्टका जो पास्ट्विक अर्थ है कि आधार जमानत और पूरा करने की एक आधार सिला यह गारंटी होती है आपको समय पूरा नेंगे आपको समय है गारंटी तो एक नहीं है जी और यह गारंटी जो लेता है और देता है जन तक साथ मैं छलावा मानता हूँ एक तो मुफ्त की रवड़ी आपको हम यह दे देंगे कहां से आप लाओगे वो ट्रैक्स्पियर मीडियम क्लास का है मैं हमेशा बात उसाता रहता हूँ गोरो जी उसके पैसे के दुर्पयोग है चाहे हो कांग्रेस हो चाह हमारा सरोच नयाला भी नाराज हुआ है कि मुफ्त कोई सामान नहीं मिलेगा और मुफ्त यवादार लग जाती है तो हराम खोरी आती शरीर में क्यों मेहनत करें अच्छा थानेतलों को मिली रहा है तो मैं तो इसका पुर्जों बिरोद करता हूँ गारंटी जो प्रधार र और किसने संचालान हो रहा है अच्छा एभी एक एस प्रस्ण है कि खाते तो खुल गए बढ़िया खुल गए लोगों पास पैसा नहीं जमा करने करें लोगों पास पैसा नहीं रह गया है इस दोर वितनी महंगाई ने तबाह कर दिया है आदमी को कि वो जंधन योजना ला कि नहीं पा रहा है दूसरी बात गवरो जी किसानों बात करते हैं मैं दावेक साथ करा रहा हूं कि मैं देखके आया हूँ कि इस समय डीएपी धूनें नहीं मिल लई है और डीएपी साथ एक नैनो यूरिया इक्स्रा दी जा रही किसानों को जिसके लिए एक बैग्यानिक लिखा में भेज़ सकता हूँ आपको उसने लेख लिखा कि इससे कैंसर जैसी बिमारियां होती हैं और उत्तर प्रदेश में नैनो यूरिया किसानों को जवरस्ति लादी जा रही है जब कि उनके पास यूरियक नहीं मिल पा रही है यह किसानों के हाल है और किसान सम्मान दी मैं स्वागत करता हूँ परदा मंतरी जीन अच्छा कार किया लेकिन कितने किसानों को पैसा मिल लहा है यह भी आप देखा होगा और मैं एक चैनल बैठा तो महां डिबेट मिठा कि कितना सम्मान दी में डीबी टी में कितने घुटाले हो रहे हैं उस पर सरका ला दिखा दो टंकिया बन गई लाइन बिच गई है उसके पानी आतर में कब आजाएगा यहां तक जो वीडियो हैं ऐसे से गावों में गड्डे खुदवादी हैं कि उनके उपर अभी तर रेसिंग नहीं हुई है आजमी बरसातम निकलना मुश्किल हो गया है इससे तो ठ प्राइब कर्मी एक सब्सक्राइब कर्म चाहिए और उसका ठेका दूसरे दिया गया अब सर्जा बाता है तो संबिदा कर्मियों कोई भरती कि नहीं होती है अगर होती हो तो CBA जान सकता लिए इतों बेरोजगारी जो बेरोजगार सिकार है अभी आप वेकेंसी निकाली है लोग काम कर रहा है साथ हजार में परिवार कैशे पलजा है मीडियाम कलास गोरोजी तो मर गया इस गोर्मेंट में मैं दावर है सब्सक्राइब करना जैसे हमारी आई बच्चों फीस माफ की गई नहीं हमारा बिजनी भील माफ कर आ गया और उपर से दस जार से उपर अगर कहीं भूल से आपका बिल आ गया तो वहां पावर हो से फोन आएगा भी या सुबाले बुशा दी जाएगी यह जंद तक साथ किया सब्सक्राइब करता हूं सुधा जी की बात से नों ने बताया कि कांग्रेस के साचन में इतना बैंक थे गामेड बैंक खोले गए उनकी जानकारी के लिए बता दूए जंधा नियोजना में पचास करोड़ से ज्यादा लोगों के खाते खोले हैं अगर आपने खाते खोले होते पचास करोड़ लोग अमरीका से तुझा के खाते नहीं खुलवाए न देश में खाते हर साल जंधा नियोजना में खोले जाते हैं और आउर बता दू सुनिंगी की एक बात जवाब इसमें सामिल है कि अगस्त दोजार तेईस तक 33.98 करोड डेविट कार्व प्रदान मंति जंधा नियोजना की तरफ जारी की जा चुकी है ठीक है तो यह तो रहां जंधन खातों का सच अब आज आईए मैं आकड़ों से बात करता हूं मैं हवावाई बाते नहीं करता हूं आकड़ों बाती हो रही है मुद्रा योजना में 40.82 करोड लोगों को लोन दिया गया 23.2 लाग करोड उपया डिस्पर्स किया गया मुद्रा योजना का लोन मिलता है ग्वरोजी आपने बात को उड़ा दिया और रहीए होवाई उपयों में करता हूं मैं आपको पता चासबह पताह थी अगर छोटा सा विल्डिंग की दुकान में खुलता है तो उसमें उसके साथ हीलपर में दो लोग दोगरी पाज़ाएं तो कोई भी अगर चाहे की दुकान कोई खुलती है तो यहाँ चाहे के साथ भी एक दो आदमी रोज़गार पाजाएं मेंने यह कहा था कि गुद्रा योजनां में जिसको भी हमने दो निया यह को रहा है सब को नोकरी सरकार के पास दो करोड नौकरियां नहीं हैं हमने सुली हमने रोजगार की बात की कांग्रेस को नोकरी और रोजगार में अंतर आज तक समझ में नहीं मनें को नहीं होगी तो अब बता दें इसके वहुझत दो करोड नोकरी की बात कि तो यह तो आप पागल है लोगों को पागल बनाने कोशिश कर रहें जी जब हमने दो करोड रोजगार की बात की थी तो आप लोगों को पागल बना रहें जिनको जिनको रोजगार का अंतर नहीं मालूम है जी जबाब देना हो जवाब देना जी जवाब देना जी जो आपने कांचार को जन्बर के खुले हैं लेकिन मैं कर रहा हूं पचीस हजार के लोगों को आप देखाएं बगमन कर लिया जवाब दे रहे हैं आपका नितना बै कुछ बोला है ब्शुन करने दीजिये जुआ जवाब दो एक आद्मी के बल जमानत बची इँ जमानत दो आपने कांचार करोड़ आपने खाते खोले हैं जन्ता ने कुछ एकिस हजार करोड़ एक लोगों का बैंकों मैं जबर कर दो आइसा कोई खाता नहोगा इसके ओपर पांचो सॉसाप्सों रुपाइ के पड़ाडि नागयों लोगों पार बस्ते लएइते आपके जीनो बेलन पर खाता खोलने के लिए कहा था फिर आप अधिर आपके अधिर ज्यास्तों यह नितनी अरगों लेको जोग लोगा जोगें उसके बाद आपने उपाइसाखा लिया कितना एंपने किया है शुरासी जार क्रोन रुपया आप उसका राइट आप कर देता हो एक कों आप कर इस्थेदार लीजे क्यों आप ग्रिण माप करते हैं और पंद्रह जार क्रोड रुपया उसका माप कर दिया जाता है क्या लगता है आपकी पार्टी तो से इसां सब्सक्राइब कितना हो गया है पचीस हजार क्रोड रुपया यहां है आपने वह कम लोगता है चाले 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 एक बहा हम आप पाल्सी मैंटर पर चांटी ठोकी थी वहाराश्चा में अधाय की गारंटी और वहां की चीप मिनि कितना बड़ा मिजदेश का बरस्टाचारी हो जाए कि इस बात की गारंटी है मोदी की चले चले मैं आप जी आप सब्सक्राइब आज ही एडिया की साथ सो कुछ करोड की संपत्ति कुर्किया जी कांग्रेस का लोग बिला रहे हैं सुधाजी को तर्द मैसूस हो रहा होगा आपने यहां पर कहा कि जो रोजगार की बात करता है वह पागल है रोजगार और स्वरोजगार दोनों अलवाला चीजे हैं आप में दो करोड़ों रोजगार की बात कर सकते थे कि आपने कहा कि आपने यहां पर 40 से जारे लोगों को आपने रुजगार दिया मैं आपके तीन से आपने गुणा किया मैं उसको भी अटा देता हूं चलिए उसको भी अटा देता हूं तो अगर बास्तम में हमारे देश की जसकी आबादी साथ परसेंट युबा है यानि लब लबग साथ करोड़ हमाई देश की आबादी युबा है और युबा बचेंगे जिनको नोगरी नहीं होगी और साहिल वो युबा वो होंगे जो तैयारी कर रहा होंगे या पढ़ रहा होगे तो आपने जब्यूबादी युबाओं को यहां पर आप अपने पैरों पर खड़ा कर दिया है तो भी विरुजगारी की बात आ रही है कहां पर आ रही है यह मेंगाई से त्रानिमम आ रहा है क्यों आ रहा है जब सभी अपने पैरों पर खड़े है तो किसी को पैसे की समस्या क्यों नहीं होनी चाहिए फिर यहां पर जनता के साथ पर विपड़ से यहां पर उनी उठा रहा है जबाब आप देजे फिर्टे नमागी बाद कर लोगा जी मैंने आख़णों के बाद कर लोगों को लोन दिया गया आप प्रते हैं रोजगार या स्वराजगार कुछ भी मालने हम यह मानते हैं इससे भी विट्टी की जीवका चल मैं जीवका मालनेता हूं ठीक है जीवका लिए चलीए जिस वी किसी वेउसाइद से मेक्तिकी दूका चलुती है उसका रुजगार है ठीक है टीक है एक जी हमारा यह कहना थे कि आउस्तन एक कुद्रा योजना के लोग से दो लोग और लावानमीत हो जाते हैं जी लोग जो पर रखा है जो सरकारी नौकरी चाहते हैं ततता यह है कि सरकार के पास सब को देने के लिए नौकरिया नहीं है नहीं है वहने भी नीचे यह बड़ा देश है हमारा रहा है एक दे भी नहीं चाहिए दूसरी कि हम लगों को सब्सक्राइब श्क्राइब कर कर क्रें जिस्की लिएंबंहे सकते दिए ईस्के लिए बहारत में इंडिया इसके कि दिया ninety थे ने पना पना रोजघार करना कि धिश्रेंडों कि आपकोई लेकिन जो पढ़े लिखे लोग है अच्छा इस दौरान आप ने देखा कि हमारे परदेश सही तमाम परदेशों की शिठा में उस्था क्या हाल ला है जो थोग के भाव में आपने बीए यम्मेक पास करकी निकाले हैं मैं आजाता हूं मुलायम सिंगी से खले सादू जी के समय सब्सक्राइब कर देता हूं जो आप ने सब को पास करके निकाला है इनको दर्खास लिखने के और इस ती नहीं है वह भी रोजगार की हला मचा रहे हैं बहुत छी बात कही है आप इसकी लोग करते को यह और रोजग सब्सक्राइब निकली तो जानते होगे अपने बुला जाता है चपरासी यानि पानी पिलाने वाला और मैं आपके जानकारी के बता दूँ उसके लिए लाखों लोगों ने आभिदन किया था उन लाखों लोगों में लबग सतर परसेंट बीटेक और बड़े यूजी बेवे भाई पड़ा लेखा ही होता है हर ब्याबार करने वाला यह बात नहीं है कि वह बड़े लेखे लोग भी यहां पर बड़े ब्योशाइच चला रहा है जब भी जो भी बेट के अंजरेज होता है आम तर पर वो सरकारी नौकरी के लिए प्रयास करता रहता है तो यह पिसने आपके उपर भी हो पिसने बैस्ताओं पर भी है मैं आपको यह बात वहूं अपको बिल्बकुल इसको साविट कर सकता हूं जी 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 ज्यां जी ने पिक जी नितनीरम बूला है भी नितन नियरम बोल लए ha प्रवाइब जी अभी इनों ने बड़ी बात कही इनोंने प्रवाइब जी की सरकार में बहुत सारी लोग पास हो गए और वह आप रोजगार के लिए गूम रहा है भाईया मुलायम जी की सरकार पुरारा कदर हो गया उनके समय के पासाउट लोग सब ओबरें अधर नहीं हम लोग का दोर हम लोग भी इस समय जो रिजल्ट आता यूपी असी आप देख लिए आप इसका सिजसी बोर्ड आइससी बोर्ड का तो 95 से 98 परसें लोग पास आउट होते हैं और उसमें ज्यादा था लोग असी परसेंट से प्लस के नंबर आते हैं तो अब यह मैं पूझ रहा हूँ अब यह लोग तो बड़ी समस्या पढ़ा कर देंगे नरेंगोंदी जी के लिए योगी जी के लिए अश्यात्वत बात करें आज मुझे लग रहा है कि कल विवेक जरूर्ड पोई बड़ा बेसरफ उकना करेगा क्योंकि आइसी बाते आप कर रहे हो आज चास्तुर कि जिसका कोई जवात नहीं कोई तो नहीं और इनोंने 50,000 दंदन के खाते की बात करें थी 50,000 करोड जंदन खातों की बात करें थी मैं कह रहा हूं आज सब कोई खातेदार नहीं होगा जंदन में जिसके खाते से 500-700,000 रुपए बैंक में कटे ना हो जोकि जीरो बैलेंस पहले इनोंन खाते खुलवाए इसके बात का आप में 1000-2000,000 रुपए डालिये फिर लोगों रुपए डाले और उसके बाद में लोग जब जस्ती खुलवाए कि समय डिएपरो जैवे नमबर का महिना ग꺼ाऊं की बाद है न ऑन तब योरिया मॉपएर कुल बाद क्रण आए, इस प्रश्टाचारी नाज़ाने किया जो ब्रस्ताचारी हो पार्टी में आए मोधी की गारंटी है वो जेल नहीं जाएगा वीदेश्ट मारी बोलेते कि राम मंदर की आप गारंटी लिये थे वो तो यहाँ पर हम लों ने बनुआ आए है कोट ने बनुआ है आपकी कोड़ी गारंटी थी जवाब देंगे और मेरा प्रशने साथ में ले लिए फिर आप दीजेगा जैसे भी चालिस करोंड चालिस करोंड लोगों की मुद्रा योजन उसकी बातकरी इनोंने लोन देने की उसमें से मैं आपको बता दूं कि 33 दसंब करोंड शिशू काटेगरी के लोगों को दिए गया है जिन को लोन देने की जो वह है वह पचास हजार से लेके एक लाग है पचास हजार तक ही दिया जाग ठीक है यह के चिशू की और उसके बाद जो किशोर कैटेगरी है उसमें 50,000 पाँच लाग तक दिये जाते हैं जी ज पचास जार जिस जिनको बाटा गया है वह चालिस करोन में 33-34 करोन रुपया पचास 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 जार रुपया जिनको नहीं गया है असान नहीं है और अगर आप नहीं चुका पाते हैं रुपया है पचास पचास जार रुपया हैं से प्रदानमंत्रीजी आज गए हैं आज के समय में पचास हजार रुपए में आप ठिलिया हूँ नहीं बनवा पाएंगे जो आपने 33-34 करोन रोंगों को पचास हजार का लोन बाटा है और यहां पर धिंडोरा पीट रहे हो आप कि आमने 40 करोन लोगों को दे दिया जूट पर जूट हो गया हो गया है तरी नहीं है यह यह जूट करते हैं पचास हजार रुपए में एक दस हजार रुपए की एक बाइंडी मसीन लेकर के मोटर बाइंडी का काम सुरू उचकता है ते तिस करोन लोग वही पचास हजार वही ते तिस करोन क्या वी वेक बाइंडी की जनता को आप पचास हजार में बेंडिंग मशीन चालू करा पचास जार रुपए में कोई वेल्डिक मशीन नहीं हाती है आप आप सराव का बार चलाते हैं आप केस्टे तो ज्यादा बड़ी है मैं गरीमों की बात कर रहा है मैं रोजगार की बात चलिए जली होगे तरह आप बिल्डर है आप नहीं थोड़ी कोज तर पाएगा तीक है पकाओड़े का ठेला लग जाएगा पचास हजार में उसके आप सरार के चल से आप को जोड़ के उनके रोजगार मांगने वाले लोगों को कर दिया जाए और रोजगार के नाम पे कुछ भी करा देने की बात को कहके अपनी पीठ खुट ठोक ली जाए उस देश में आप कोई प्रस्ट नहीं पूछ सकते हैं तो कि यह चाहते ही नहीं कि अब ही नितन भाई नहीं कहा कि वो अबर ऑब एद हो चुके हैं जिनकी ओ बात कर रहे हैं ताहिर से बात ़ीज़ा है को बिल्कुल भी जिन पह पोई नोटिफिकेशन ही नहीं आया है जे मैं हर बार केहती हूं चुकी मैं शिक्चा पुछा हूं मैं यूपीज़ी के बच बच्चे चाहते हैं नोकरी करना, क्योंकि उनके माबाप के कुछ सपने हैं, उन बच्चों ने पढ़ाई करने के लिए अपने अपने अपनी अपने अपनी जगर पे जो प्रदा हाशिल की है, वो चाहते ही कुस देश के लिए करे, लेकिन ये सरकार, उन्हें बता रहा है कि बेंडिंग की मसीन कर लिजे, ठेलाक लगा लिजे, पकॉडे बेच लिजे, ये कारे तो कोई भी कर से तभी बच्चों ने पढ़ाई क्योंकि, बच्चे साक्षर होते, बच्चे तेंद पास करने ते अपना काम करते, बिजनिस करते, उन बच्चों के जीवन में भारत के करना था, उन बच्चों के सपने इस देश के लिए कुछ है, अगनिवीर के नाम पर इंदो ने कहा था, जो अगनिवीर बच्चों को बना की चप्रासी बना रहे थे, ऐसे लोगों की मानसिक्ता, आप समझ सकते हैं, बच्चों पर बच्चों पर मजा बना रहे हैं, बहुत पर अपनी बात रखी तो बहुत तरीकी से बताया और प्रबक्ता बाजपा ने भी यहां पर अपनी सरकार की गारंटी की बाते पर अगर सब यहां बैता तरीके से काम कर रहे तो यहां पर फिर हाय तो पर आपको रोटी कपड़ा और मकान की गारंटी देते हैं यह गारंटी देना सरकार का कर्तब बे है और दायर भी है जनता ने आपको चुनकर किसी कुर्सी बठाया है उसकी जिम्मिदारी आपकी है जनता के सुरच्छा की जिम्मिदारी भी आपकी है उसको रोटी कपड़ा और मकान की जिम्मिदारी भी आपकी है यहाँ पर गारंटी केवल समय से समिच्छा करते रहें तो सायर यहाँ पर गारंटी लेनी का सकता ही नहीं पड़ेगी, क्यों युजनाओं चलती है पर युजनाओं का क्रियानबर बहता तरीके से नहीं होता है और जनता यहाँ परिसान होती है और जहाँ पर जिस तरह से हर जनाओं का क्रियानबर कराने की होनी चाहिए और गारंटी या जनता जनारदन को खुज रखनी की होनी चाहिए तब ही देश वहाँ बैतर होगा और तब ही जनता जनारदन का सपना पूरा होगा फिरहले जनता यह सब जानती है इसको सब पता है कि यहां किसकी गारंटी कितनी यहां पर बुनियाद है और क्या धार है पर यहां पर जब जनता गारंटी लेती है कि हमें किसको हटाना है किसको बठाना है तो वो गारंटी अगले पांस साल तक जरूर चलती है वो इसकी गारंटी हम जैसे खवर अन्वीज भी लेते हैं क्यों